आपकी इंडिगो और हेना वाली रेमेडी से मुझे नाचरल ब्लाक कलर नहीं मिलता है या मिलता है तो पहले ही हेड़ वाश में फेड हो जाता है ऐसे बहुत से मेसेज़िस मुझे मिलें मेरे वीडियो के नीचे तो मैंने सोचा क्यों ना आपको extremely resistant जिद्धी बालों पे ये रेमेडी दुबारा से करके दिखाऊं और साथ में शेर करूं कुछ ऐसे tips जो अगर आप धंग से follow करोगे तो मेरी guarantee है आपको results मिलेंगे ही मिलेंगे ये remedy में करके दिखा रही हूँ मेरे father-in-law के extremely resistant यानि की जिद्धी बालों पर पहली ही बार में इनको color नहीं मिला था remedy को बनाना कैसे है एक पहले भी detailed वीडियो में मैं आप से share कर चुकी हूँ उसका link description box में डाल दूँगी फिर भी फटाफट बता देती हूँ यहाँ पर आपको लोहे की कड़ाई नहीं लेनी है लोहे की कड़ाई से indigo oxidize हो जाता है और अपना color नहीं दे पाता है तो यहाँ हम लेंगे glass bowl या bone china या फिर porcelain उसमें मैंने डाला है दो चमच महंदी और उसे normal पानी से घोल लेंगे बिल्कुल room temperature पर जो पानी है उससे घोल लें और उसे 24 घंटे के लिए ऐसे ही धग कर रग दें अगले दिन आप देखोगे कि जो महंदी है वो थोड़ी सी brown stone में आ जाएगी अब indigo मिलाने से पहले आपके बालों को आपको steam करना है ताकि जो आपके extremely resistant बाल है उनके cuticles open हो जाए उनका shaft open हो जाए और जब हम इसके ओपर material लगाएंगे indigo वाला तो वो अच्छे से absorb होगा और अच्छे से dark color देगा clipping जो थीना steam करने वाली वो मेरे phone से delete हो गई है I'm so sorry आपको कैसे करनी है steaming ये बता देती हूँ अच्छे गरम पानी में एक towel को भिगो दें चोड़ने के बाद उसे अपने बालों पे अच्छे से लपेट दें तीन से चार मिनट के लिए उसे ऐसे ही रहने दें जतनी देर त तरफ हम बना लेंगे अपना paste और जो मेंदी घुली हुई थी उसी में चार से पांच टेबल स्पून हम डाल रहे हैं indigo और अब गरम पानी से घोलेंगे जी हां गरम पानी से घोलना है क्योंकि गरम पानी डलते ही indigo अक्टिवेट हो जाता है और अच्छा color देके जाता है गोलने के बाद रुकना नहीं है स्टीम वाला टौवल उतारें और उसके बाद उतारते ही ये पेस अच्छे से coat कर दें अपने बालों पे लगा दें चाहें तो शावर कैप भी पहन सकते हैं ताकि आपका जो head है वो गरम रहे जाएं तो धूप में जाके बैठ जाएं क्यो कि गर्मी से इंडिगो और अच्छा कलर देता है स्क्रीन पर ये मैं ब्रांड दिखा रही हूँ एसम हेना वेदा अब तक का मेरा ट्राइ किया हुआ बैस्ट ब्रांड है कोई पेड प्रमोशन नहीं है कुछ नहीं है मैंने इतने ब्रांड ट्राइ की है न अब तक उन में स सबसे बेस्ट क्वालिटी प्योर बिना केमिकल का सबसे अच्छा रिजर्ल देता है पहली ही बार में डार्क ब्लाक कलर मिलता है मुझे क्योंकि मेरे एक्स्ट्रीमली पोरेस बाल है रिजिस्टेंट बाल मेरे आप फादर इनला के देख सकते हैं कि ये कलर उनका करेंगे तो आजाएगा तो फाइनल विफोर और आफटर आप देख चुके हो मेरे फादर इनला के बाल भी एक्स्ट्रीमी रिजिस्टेंट थे और पहली बार में उनको भी कलर बहुत अच्छा सा नहीं मिला था स्टार्टिंग में बस ग्रीनिश ग्रेजीग सा कलर हो गया अभी भी मैं कहूंगी कि ब्लाक प्रोपर जेट बला कलर नहीं आया है और आम वेरी शॉर कि नेक्स्टाइं जो रिपीट करेंगे 20-25 बाद या महीने बाद जब भी हो करना चाहें तो कलर और दाकर आता जाएगा तो रिजिस्टेंट या पोरस किस थाइप के हैर है इसमें प्युट करेंगे जाएग के गलती नहीं है आप उस थाइप के पर पालों के साहँ हो आप एससा कुछ कुछ कर नकिय सकते मेजर ली कि आप अपने जिद्धी पालों को पोर्स पर है ऐसा करना ज्यादा पॉसिबल नहीं है या तर श Mhm कर सकते हो की को अप लगाने से लेयर उसके उपर जो पोर्स है जो शाफ्ट पे जो होल्स होते हैं वो ओपन हो जाएंगे और जैसे कि जब आप स्टीम करने के बाद फटाक सी आप कलर मिला और लगा लो तो जैसे आपके क्योटिकल्स ओपन हो चुके हैं कुछ हाद तक आपकी जो रिजिस्टंट जिदी बाल थे वो थोड़े से पोरस हो गया है तो अब जब कलर लगाओ के वो थोड़ा बेटर बेटर रिजर्ट मिलेगा क्योंकि यह कलर ऑक्सिडाइज होता है और दाकर होता है अगले 48 आस तर उसके बाद आप किसी कम केमिकल वाले शांपू से मैं यूज करती हूं सैसा केर का अन्यन है शांपू जो कि थोड़ा नाच्रल है उससे आप बालों को यूज बलब शांपू करें जादा केमिकल वाल क्लियर किये हूए है उन सब भी वीडियो का लिंक दिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंशर कर रही हूं सो फाइनली एक ही बात बोलना चाहती हूं कि प्लीज डोंट गिब आप ऑन इस रमिटी चाहे रिजिस्टन बाल है चाहे पूरस बाल है कभी भी केमिकल दुबारा क्लियर को जाती है इसके साइड एफेक्स हैं जो अभी नहीं दिख रहे हैं जो यंग हैं को अभी नहीं दिखेंगे बट जैसे हम लोग अब मिदल 30 में आ चुके हैं और 40 के पास पौशने वाले हैं तो यह उसर दिखता है मेरी बहुत सारी फ्रेंज हैं जो केमिकल्स करते रहें तब तक रपीट करें जब तक आपको रजल नहीं मिलते हैं मेरी कुछ ऐसे सब्सक्राइबर्स हैं जिनको रजल्ट मिलने में चार से पांच महीने भी लगे हैं बट ते नहीं गेव अप ऑन इस रेमेडी उनका पुरा विश्वास था उन्हों नहीं पुछ अमे सब्सक्राइबर्स करेइबर्स in शकर बेर थी लगे लिग लागles लुप कि अजिए फुड़ा-भ्रन द महीने था से दूड़ा से नहीं कि can people can girls कौश सब्सक्राइबर्स कर डिलताया खें प्रहाफोश में मीकुनुकर रığını ही द्रीजोल में fi दुऺ द्रीजोल है आए भी पिषची अट हो होरा हुएㄌ olvidी मेंकिकी साथ आपा आएlex वी अचाहिए में यहली से शेयर कर दोचानली छाहे हो तो आपड़री न चाहे हो यह बदी से शेयर कर out चाहब गड़े इस वीडियो को जादा से जादा शैर करो अपने पेरेंसके साथ शेर करो अपने परेंस के साथ को चल्ड़ों आए चली मेरी तो ही है चल्ड़ सार था चल्ड़ोंगे इस udah में कर थे , फंगए शहें लिआखें स क्यम के लाइजी